नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हमारे और आपके ravikantyadav यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। मैं आप लोगों से इस वीडियो में corporate fixed deposit के बारे में बात करने वाला हूं। चाहे आप श्रीराम के fixed deposit को देख रहे हो, पेटीएम के fixed deposit के देख रहे हो, या फिर फलाना ढिंकाना किसी भी कंपनी के fixed deposit में इन्वेस्ट करना चाहते हो, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पे मैं आप लोगों को काफी बेसिक चीजें बताऊंगा जो आप लोग ध्यान रख करके fixed deposit में इन्वेस्ट करोगे। देखिए, अगर हम लोग इंडिया की बात करते हैं तो fixed deposit का इन्वेस्ट काफी सिक्योर माना जाता है और अधिकतर इंडियंस, लगभग 95% लोग अपना पैसा fixed deposit में डालना ज्यादा पसंद करते हैं। और जहां पे आप लोगों को 8%, 9%, 10% या फिर उससे ज्यादा की ब्याज दरें मिले, क्योंकि corporate fixed deposit कॉर्पोरेट या फिर कंपनी आप लोगों को इस तरह के लुभावने ऑफर देती हैं। इसके पीछे का रीजन भी बताऊंगा, ये fixed deposit क्यों लाते हैं, किस तरह के रिस्क होते हैं, सब कुछ आप लोगों को इस वीडियो में पता चल पाएगा। तो वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक देखेंगे तो आप लोगों के सारी परेशानी, सारे क्वेश्चंस क्लियर हो जाएंगे। फिर भी अगर कोई क्वेश्चन आए तो नीचे आप लोग कमेंट बॉक्स करके मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आप लोगों का जरूर रिप्लाई करूंगा। या फिर नीचे एक गूगल का कॉन्टैक्ट फॉर्म है, वहां पर भी अपने मेल्स वगैरह डाल करके अपने जो भी क्वेश्चन है मुझे डायरेक्टली सेंड कर सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों कि अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक करना मत भूलिएगा, दूसरों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। अगर आप लोग इस तरह के और वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन को क्लिक कर लेंगे तो और वीडियोस आप लोगों तक पहुंचती रहेंगी। तो देखिए दोस्तों, corporate fixed deposit ये क्या होता है। कॉर्पोरेट यानी कि जो कंपनीज होती हैं, चाहे आप लोगों की श्रीराम हो या फिर पेटीएम हो, आपसे पैसा लेती हैं कुछ टैनर के लिए। इनका एक फिक्स्ड टैनर होता है, जैसे कि 5 साल के लिए आप लोग इनको पैसा दे देते हैं, ठीक है। अब इसमें ये कुछ लेकर के आती हैं इंटरेस्ट ऑफर, जो कि 7%, 8%, 9%, 10%, जिस भी तरह की इंटरेस्ट ऑफरिंग हो उस कॉर्पोरेट की या फिर उस कंपनी की, तो आप उनको पैसा देते हैं। At the end of tenure वो आप लोगों को इंटरेस्ट के साथ, कैलकुलेशन के साथ आपको पैसा आपको लौटा देते हैं। तो यहीं पे दोस्तों कॉर्पोरेट में हमें इन्वेस्ट करने से पहले ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि ये सबसे बड़ा रिस्क होता है दोस्तों। हम Share Market में नहीं जाना चाहते हैं, हम म्यूचुअल फंड्स में नहीं जाना चाहते हैं, लेकिन हम जहां पे fixed deposit का नाम सुनते हैं वहां पे हम जाना काफी पसंद करते हैं। यहां पे दोस्तों सबसे बड़ी गलती आप लोगों की होती है कि आप लोग अगर इन्वेस्ट करने जा रहे हो तो उस कंपनी की बैलेंस शीट आप लोग नहीं देखते हो, ठीक है। बैलेंस शीट ना देख करके आप लोग काफी बड़ी समस्या में फंस जाते हो। क्यों? देखिए, अगर आप लोगों को कोई भी company fixed deposit ऑफर कर रही है तो सबसे पहले आप लोगों को ध्यान रखना है कि आप लोगों की कंपनी के fixed deposit पे किसी भी तरह की आरबीआई की रेगुलेटरी नहीं आती है। जो आप लोगों को डिपॉजिट इंश्योरेंस मिलता है 5 लाख रुपए तक, वो उस पर नहीं मिलता है। आप लोगों की कंपनी डूब गई तो आप लोगों का पैसा भी चला जाएगा, वो कंपनी के फिर एसेट पे होगा ध्यान, ठीक है। कंपनी के एसेट बिकेंगे, अगर आरबीआई आप लोगों को पैसा वापस कर देती है तो वो बात ठीक है, वरना फिर वो पैसे वापस नहीं होने वाले हैं। दूसरी चीज दोस्तों कि अगर आप लोग कंपनी के fixed deposit में इन्वेस्ट करने जा रहे हैं तो आप लोगों को ध्यान रखना है कि कंपनी पिछले 3 साल में कम से कम प्रॉफिट गेन करी हो, ठीक है, उसका पॉजिटिव रिस्पॉन्स रहा हो कस्टमर्स के भी, साथ ही कंपनी की बैलेंस शीट भी उसको प्रॉफिट हुआ हो, तो उन कंपनीज में fixed deposit कराना काफी बेहतरीन होता है।
नेक्स्ट चीज दोस्तों कि अगर आप लोग किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट करो, किसी भी कंपनी के fixed deposit में इन्वेस्ट कर रहे हो, तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना होगा कि आप लोग किसी को पैसा दे रहे हो अपना, ठीक है, कंपनी में आपका पैसा जा रहा है तो आप किसी कंपनी को पैसा दे रहे हो और उस कंपनी का बिजनेस क्या है। अगर उस कंपनी का बिजनेस आप लोगों को भाता है तो आप लोगों के लिए बेस्ट है, उस कंपनी में आप लोग fixed deposit करा सकते हो। अगर आप लोगों को ये सारी चीजें नहीं समझ में आ रही है कि हम कैसे पता करें, क्या करें, तो यहाँ पे आप लोगों को समस्या लेने की भी जरूरत नहीं है, किसी तरह की प्रॉब्लम नहीं है आप लोगों के लिए। बहुत सारी ऐसी रेटिंग कंपनीज हैं जो उस कंपनी को आ, रेट करती हैं, उसके fixed deposit को रेट करती हैं। अगर कोई भी कंपनी की रेटिंग ट्रिपल ए रेटेड है तो आप लोग उस कंपनी के fixed deposit को चूज कर सकते हो। बाकी आप लोग भी समझदार हो, जैसे कि मान लेते हैं श्रीराम ट्रांसपोर्ट की, तो श्रीराम ट्रांसपोर्ट में अगर आप लोग fixed deposit करना चाहते हो जो आप लोग ऑफरिंग करते हैं, या फिर हॉकिंस कुकर की बात करते हो, वो भी आप लोगों को fixed deposit की ऑफरिंग देते हैं, तो उनके आप लोगों को बिजनेस को देखना है। क्या आपके घर में उनके कुकर्स यूज होते हैं, क्या आपको कब, कभी रिलेटिव में उनके कुकर्स यूज हुए हैं तो आपको किसी तरह की समस्या हुई है, या फिर वगैरह वगैरह, इस तरह की चीजें देखनी हो, क्योंकि छोटी छोटी चीजें जो कस्टमर्स रिव्यू होता है वही कंपनी का मेन रिव्यू होता है। वहां से आप लोग बेसिक चीजें पता कर सकते हैं, क्योंकि देखिए आप लोग हार्ड अर्न मनी डाल रहे हो और जहां पे भी आप लोगों को ज्यादा ब्याज दरें देखने को मिलेंगी वहां पे उतना ही ज्यादा रिस्क होगा। अब दूसरी चीज दोस्तों जो हम लोग इसके फंडामेंटल में जाना चाहते हैं कि आखिर कॉर्पोरेट के fixed deposit में इतना ज्यादा interest rate कैसे मिलता है, जबकि बैंकों के पास तो बहुत सारा भरमार पैसा पड़ा हुआ है, वो इतना ब्याज क्यों नहीं दे पाते हैं। तो इसको समझने के लिए आप लोग काफी सिंपल सा रूल समझिए कि अगर आप लोग कहीं भी जाते हो, अगर आपको बैंक लोन नहीं दे रहा है, ठीक है, जैसे कि मान लो कि एसबीआई आप लोगों को लोन नहीं दे रहा है, जो कि होम लोन अभी सात से आठ परसेंट पे मिल रहा है। अब आपकी कोई या तो आईटीआर नहीं है आपके पास, या फिर अच्छी इनकम नहीं है कि आप लोग ईएमआई चुका सको जिस तरह की आप लोगों की डिजायरेबल लोन है, तो आप क्या करते हो कि आप लोग एनबीएफसीज की तरफ जाते हो या फिर ऐसी हाउसिंग फाइनेंस कंपनी या फिर कार फाइनेंस कंपनी की तरफ जाते हो जो आप लोगों को ज्यादा ब्याज दरें मांगती हैं, ठीक है। जहां पे एसबीआई आप लोगों से आठ परसेंट ले रहा था, वहीं पे वो दस से बारह परसेंट आपके होम लोन पे लेती हैं। तो आप क्या करते हैं दोस्तों कि ये आपकी मजबूरी का फायदा उठाते हैं। उसी तरह से दोस्तों क्या होता है कि ये कंपनीज भी जाती हैं दूसरे बैंकों के पास, या फिर कहीं से भी इनको लोन नहीं मिलता है, इनके बॉन्ड्स वगैरह नहीं जाते हैं, तो क्या करते हैं कि इनको फंडिंग चाहिए होती है, इनको बिजनेस अपना बढ़ाना होता है, तो अब पैसे कहाँ से लाएं। तो ये आप लोगों को एफडी पे ब्याज दरें आकर्षित देती हैं कि आप लोग कम से कम आप हमें पैसा दो, हम आपको इतने समय बाद कैलकुलेशन करके आपका जो भी पैसा होगा वो हम रिटर्न कर देंगे। अब इस बीच में कंपनी की दिवालिया निकल जाती है, कंपनी पूरी तरीके से डूब जाती है, तो आप लोगों का पैसा भी यहाँ पर डूब जाता है। तो इसलिए आप लोगों को अगर कॉर्पोरेट के fixed deposit में इन्वेस्ट करना है तो कुछ बेसिक चीजें आप लोग ध्यान रखिए कि कंपनी आखिर कर क्या रही है, कस्टमर रिव्यू क्या है, साथ ही उसके पिछले तीन साल पांच साल के किस तरह के रिकॉर्ड रहे हैं, और जो उसने पिछली एफडी ऑफरिंग करी थी उसमें कितना सही तरीके से अभी तक लेकर के आया, किसी को पूरा मेच्योरिटी पे अमाउंट मिला है कि नहीं, किसी तरह के घपले तो नहीं हो। आप लोगों को ऑनलाइन रिव्यू बहुत सारे मिल जाएंगे।
तो इस तरह से आप लोग ऑनलाइन देख भी सकते हो। साथ ही अपने कॉर्पोरेट की fixed deposit में इन्वेस्टमेंट करने से पहले ये सारी चीज़ें ध्यान रखोगे तो आप लोगों का पैसा जो होगा वो सिक्योर्ड होगा और आप लोगों को अच्छा रिटर्न भी मिल सकेगा। बाकी मैं आप लोगों का इसका अल्टरनेटिव बताऊं कि अगर आप लोग कॉर्पोरेट या फिर कंपनीज के fixed deposit में इन्वेस्ट नहीं करना चाहते हो तो आप लोगों को सीधा और सिंपल सा, अगर आप लोगों को सात से ऊपर का रिटर्न चाहिए और आप लोगों का गोल है पाँच से सात साल का, तो आप लोगों के लिए डेप्ट म्यूचुअल फंड्स हैं, उनकी तरफ आप जा सकते हो। वहां से आप लोगों को एक एवरेज सात से आठ या फिर छह से ऊपर आप लोगों को रिटर्न मिल जाते हैं। हाँ, सबसे बड़ी बात दोस्तों कि टैक्स का ध्यान रखना यहाँ पे ज़्यादा जरूरी है। टैक्स में अगर आप लोग आते हो तो आप लोगों को यहाँ पे फोर्टी थाउजेंड तक की छूट मिलती है, टीडीएस वगैरह आपका नहीं कटेगा अगर आप लोग फोर्टी थाउजेंड तक की अर्निंग करते हो। साथ ही आप लोग ध्यान रखें, अगर आप लोग मैक्सिमम टैक्स स्लैब में गिरते हो थर्टी परसेंट वाले में, तो आप लोग कॉर्पोरेट के fixed deposit या फिर किसी भी तरह की fixed deposit मत कराना, आप लोग जाकर के म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना। म्यूचुअल फंड में डेप्ट म्यूचुअल फंड्स आप लोगों के बॉन्ड्स वगैरह या फिर इस तरह की कॉर्पोरेट की एफडीज कराते हैं, जिसमें आप लोगों का ऑलमोस्ट पैसा सिक्योर होता है अगर आप लोग थोड़े लॉन्ग टर्म में देखते हो तीन से पांच साल के गोल्स के लिए। तो I hope दोस्तों आप लोगों को पूरा क्लियरेंस हो गया कि आखिर हमें corporate fixed deposit में इन्वेस्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, साथ ही किन लोगों को करना चाहिए, किस तरह के रिस्क है यहाँ पे, किस तरह के रिटर्न है यहाँ पे, यानी कि रिस्क इक्वल टू रिवॉर्ड की बात अगर हम लोग करते हैं। साथ ही आप लोगों को मैंने बताया कि corporate fixed deposit का अल्टरनेटिव कौन सा है, आप कॉर्पोरेट के अलावा कहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हो। अब इसके अलावा आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो नीचे आप लोग कॉमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। बाकी ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, दूसरों के साथ शेयर कीजिएगा, और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करेंगे तो आने वाली हर एक वीडियोस की नोटिफिकेशन आती रहेंगी अगर आप लोग इसी तरह की वीडियोस देखना चाहते हैं। हम लोग नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए आप लोगों का दिन शुभ हो। जय हिंद।